साल 2017 जब गुजरात में दो बड़े नेता आमने सामने थे, एक हैं amit shah जो कि अब गृह मंत्रालय का जिम्मा संभाल रहे हैं, और एक नेता जो कि सोनिया गांधी के काफ़ी करीबी कहे जाते हैं जिनका नाम है ahmed patel. ये दो नेता उस वक्त आमने सामने थे और मसला था राज्यसभा सांसद चुनने का। उस वक्त क्या हुआ, ahmed patel ने बाजी मार ली amit shah से और amit shah सिर्फ और सिर्फ मुंह ताकते रह गए। लेकिन उस वक्त तो amit shah खामोश रहे, लेकिन अब वो गृह मंत्री बन गए हैं और गृह मंत्रालय जब से उन्होंने संभाला है वो ताबड़तोड़ फैसले तो ले ही रहे हैं, साथ ही साथ कुछ ऐसे नेताओं के पीछे भी पड़ गए हैं जिनसे उनका कभी 36 का आंकड़ा हुआ करता था। 10 साल पहले पी चिदम्बरम ने उनको जेल भेजा और 10 साल बाद उन्होंने वही इतिहास दोहरा दिया। अब ऐसे में अब दूसरे नेता उनके निशाने पर हैं जो कि हैं ahmed patel. दरअसल मैं बात कर रही हूँ ahmed patel के बेटे faisal patel को लेकर, क्योंकि उनके खिलाफ ईडी ने जांच बिठा दी है। 14,500 करोड़ रुपए के गबन का मामला सामने आया है और ऐसे में कहा जा रहा है कि फैजल जो हैं वो उनको अब जो है ईडी ने तीसरी बार पूछताछ के लिए बुलाया। और सबसे बड़ी बात तो दर्शकों ये है कि sterling biotech case में जो है छापेमारी में हजारों करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की गई है और उसमें फंसे हैं ahmed patel के बेटे faisal patel. तो ऐसे में क्या amit shah से इसका तार जो जोड़ा जा रहा है क्या सही है, और क्या वाकई ये जो पूरी जांच चल रही है इसके पीछे amit shah का हाथ है, और क्या वाकई 2017 का बदला ahmed patel के बेटे से ले रहे हैं या ahmed patel से ले रहे हैं amit shah? बात करूंगी editorial head Edwin Aman sir से। सर आपका स्वागत है। amit shah गृह मंत्रालय जब से संभाले उनको हुआ दो तीन महीने हो गए हैं, तब से वो कुछ ऐसे ऐसे काम कर रहे हैं जिसपे हर शक की सुई उनकी तरफ घूम जाती है।
देखिए, बिल्कुल शक की सुई घूमना ना घूमना दूसरी बात है गायत्री, लेकिन अगर पूरे मामलों को आप देखें तो कहीं ना कहीं शिकंजा जो है बीजेपी ने या यूँ कहें सरकार ने, यूँ कहें केंद्र सरकार ने, यूँ कहें amit shah ने पूरी तरह से मजबूत कर लिया है कांग्रेस के खिलाफ, क्योंकि बख्शने के मूड में नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आप देखें तो एक के बाद एक जिस तरह से मामले सामने आ रहे हैं वो चौंकाने वाले हैं, हैरत में डालने वाले हैं। घोटाले भी कोई एक आध दो करोड़ के नहीं, करीबन करीबन चौदह चौदह करोड़, चौदह सौ करोड़ के, चौदह हज़ार करोड़ के, इस इस तरह से मामले सामने आ रहे हैं जो बहुत ज़्यादा चिंता का सबब बने हुए हैं कि किस लेवल पे अगर घोटाले ऐसे हुए हैं तो वो किस लेवल पे हुए हैं और कैसे अब तक इनको छुपाया जाता रहा, कैसे इनके ऊपर अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर आप देखें तो दूसरी बार लगातार बीजेपी सरकार सत्ता में है, लेकिन अब सही कह रहे हैं आप, जिस तरह से लगातार मामले सामने आ रहे हैं, जिस तरह लगातार एक के बाद एक ताबड़तोड़ एक तरह कांग्रेस नेताओं पर शिकंजा कसा जा रहा है, जाहिर बात है वो सवाल तो खड़े करता है। लेकिन गायत्री देखिए, अगर इस पूरे माहौल को देखें, जिस तरह से अगर फैसल का नाम सामने आया, ऐसे चिदम्बरम का नाम सामने आया, उनके बेटे का भी नाम कहीं ना कहीं सामने आया, तो ये बहुत सारे लगातार मामले सामने आ रहे हैं जो ये बता रहा है कि सत्ता में रहते हुए किस तरह से सत्ता से जो है सत्ता का दुरुपयोग किया गया होगा, अगर इन मामलों में सच्चाई है तो।
हम्म।
रही बात आप लगातार amit shah की बात करें, बिल्कुल सत्रह में आमने सामने थे अमित शाह और अब अगर हम बात करें अहमद पटेल की, और बाजी मारी थी अहमद पटेल के हाथों आई थी। लेकिन ये बदले की कार्रवाई मैं नहीं समझता कि इसको एक क्या बोला जाना चाहिए, क्योंकि अगर आप देखें तो इससे पहले भी अमित शाह और नरेंद्र मोदी की जोड़ी गुजरात में लगातार सक्रिय रही है और दोनों की जोड़ी ने वहाँ पर कमाल किया है, धमाल किया है। उसके बाद केंद्र की राजनीति में कहीं ना कहीं इन दोनों का दखल बढ़ा और देखिए लगातार दोनों ही अगर बात करें तो बीजेपी पार्टी दोनों टर्म में पूर्ण बहुमत के साथ में कहीं ना कहीं सत्ता में आई है। तो ये मैजिक तो खैर दोनों को चल ही रहा है, लेकिन इस मैजिक में जिस तरह से लगातार नए नए मैजिक होते हुए नजर आ रहे हैं, नए नए खुलासे होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि मुझे याद आ रहा है गायत्री की दो हज़ार चौदह में जिस समय की कैंपेनिंग बीजेपी ने उस वक्त की थी तो लगातार वो घोटालों की ही बातें थी, लगातार वो घोटालों का ही जिक्र था और लगातार उन घोटालों का की बात या उनकी चर्चाएं लगातार मंचों से की जाती रही थी।
अमित शाह के बेटे के बारे में तो खुलासा हुआ था, कैसे उन्होंने अपनी एक छोटी सी कंपनी को करोड़ों रुपए की कंपनी में तब्दील कर दिया।
और हाँ, जाहिर बात है कि अब जी बिल्कुल, और बहुत सारे मामले सामने आए, लेकिन अब जिस तरह से अब शिकंजा लगातार फैसल पे कस रहा है, अहमद पटेल के बेटे पे कस रहा है, वो तमाम चीज़ों को इशारे कर रहा है कि क्या अब ये बदले की कार्रवाई है। लेकिन अगर इसमें कुछ भी सबूत नहीं है तो मेरे ख्याल से इसको क्या आगे बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। लेकिन हाँ, अगर ये बदले की कार्रवाई नहीं बल्कि अगर इसमें कुछ सच्चाई है तो ये कांग्रेस पार्टी के लिए और ज़्यादा नींद हराम कर सकता है।
जी, और सबसे बड़ी बात तो दर्शकों को बता दूं कि स्टर्लिंग बायोटेक गुजरात की एक फार्मा कंपनी है जिस पर आंध्रा बैंक में घोटाले का आरोप है और इस मामले में कई लोगों के तार, बड़े बड़े लोग हैं जिनके तार, जिन लोगों के इस मामले से पूरे तार जुड़ रहे हैं।
जी। जी।
मामला गुजरात का है, गुजरात के गुजरात के रहने वाले अहमद पटेल भी हैं, पूरा परिवार गुजराती है, अमित शाह भी गुजराती हैं और पीएम मोदी भी गुजराती हैं।
बिल्कुल। जी।
तो ऐसे में जाहिर सी बात है गुजरात की गुजरात का ये घोटाला है तो पीएम मोदी हो चाहे अमित शाह बर्दाश्त नहीं करेंगे घोटाला, तो शायद वो भी नहीं बर्दाश्त करेंगे।
देखिए जी, बिल्कुल। और देखिए सबसे बड़ी बात गायत्री, इसमें अगर हम देखें तो वो अ, ब- ahmed patel congress से जो अ, अध्यक्ष हैं ब- सोनिया गांधी, उनके स- मुख्य सचिव रह चुके हैं, राजनीतिक उनके अ, करीबी रह चुके हैं, बहुत उनको राजनीतिक समझ है और कहते हैं कि जो जैसे जैसे सरकार चल रही थी तो राजनीति की पूरी जो ब- ब- बिसात थी वो उन्होंने बिछाई थी और मतलब एक बड़ी कद के नेता माने जाते हैं अहमद पटेल।
हम्म करीबी है काफी।
और जाहिर बात है अगर उनके बेटे के ऊपर इस तरह का, का मामला सामने आ रहा है, इस तरह की कार्रवाई की जा रही है, तो क्या इसमें सच्चाई, असल मुद्दे क्या हैं? क्योंकि अगर हम लगातार अगर देखें मामलों को तो एक के बाद एक जिसमें तीन चार मामले सामने आए और लगातार कहीं ना कहीं इस पर कांग्रेस का, कांग्रेस के ऊपर शिकंजा कसता जा रहा है। चिदम्बरम की हम बात कर सकते हैं, लगातार उनके ऊपर शिकंजा कस रहा है और लगातार नए नए सबूत सामने आ रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें फैसल की,
लेकिन अचानक से अहमद पटेल के बेटे पे ईडी ने शिकंजा, सब कुछ अचानक से कैसे हो रहा है?
देखिए लगातार अगर हम बात करें तो इससे पहले भी उनके ऊपर मामला हुआ है, पेश हुए हैं इससे पहले भी। और हाँ, ये ऐसा नहीं है कि अभी ही सिर्फ मिल रहा है, लेकिन हाँ क्योंकि माहौल ऐसा है कि सब चीज़ खिलाफ कांग्रेस नज़र आ रही है इस समय, चाहे वो आपसी अंतरकलह की बात करो या पार्टी के दो फाड़ होने की बात करो या इस तरह के घोटालों की बात करो, कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी बहुत मुश्किलों में नजर आ रही है।
हाँ, ये तीसरी बार उनकी पेशी है। लेकिन आपको नहीं लगता अहमद पटेल के दामाद को भी तलब किया गया था, इरफान सिद्दीकी, उनको भी ईडी ने तलब किया, फिर उनके बेटे पे भी, बेटे को भी ईडी ने तलब किया, तो जाहिर सी बात है कुछ तो वजह है तभी तो तलब कर रहे हैं।
और जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है, जी बिल्कुल, और वजह है और वो वजह सामने आ रही है कि उनके खिलाफ मामले सामने निकल कर आ रहे हैं, क्योंकि 9000 करोड़ का उनके ऊपर भी कहने के मामला सामने निकल कर आया है। तो ये बहुत सारे मसले हैं जिनके ऊपर लगातार बातें हो रही हैं, लगातार चर्चाएं चल रही हैं। लेकिन ऐसे में क्या कांग्रेस का दामन पाक साफ है, इसके लिए उनको ज़रूर सबूत देने पड़ेंगे, ज़रूर उनको अदालत में अपनी अपना पक्ष रखना पड़ेगा।
दरअसल amit shah के बदले की बात इसलिए सामने आ रही है क्योंकि पी चिदम्बरम को लेकर भी उनका एक शेर बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा था कि मैं समुंदर हूँ, फिर फिर से लौट के आऊँगा और मुझे जाके तुम किनारों पे घर मत बना लेना, जो उन्होंने एक शेर किया था उस वक्त गुजराती में उन्होंने ट्वीट किया था और उसी को लेकर बातें सामने।
लेकिन हाँ जी। जी।
दस साल बाद आज वही स्थिति है। बस क्या है कि गृह मंत्रालय का जिम्मा amit shah संभाल रहे हैं और पी चिदम्बरम यहाँ पे कल्प्रिट है। अब उसी को लेकर कहा जा रहा है कि ahmed patel से भी उनकी रसाकशी दो हज़ार सत्रह में काफी थी, राज्यसभा सांसद को जब चुनाव हो रहा था, तो ऐसे में हो सकता है शायद उसका ही एक बदला हो जो बेटे से लिया जा रहा हो।
जी। देखिए <clears throat> देखिए बिल्कुल गायत्री, और मैं इसको ये देखता हूँ कि आप मान लीजिए तानाशाह तो है नहीं, आप कोई तानाशाह का शासन तो चल नहीं रहा है कि एक बार आप बैठ गए तो उतरेंगे नहीं।
लेकिन आपको पता है amit shah बहुत बड़े चाणक्य हैं, कैसे भी रणनीति खेल लेते हैं।
हाँ बिल्कुल है, लेकिन अगर आने वाले दिनों में अगर हम बात करें कि इलेक्शन फिर होंगे होंगे फिर चुनाव होंगे, तो ये कोई इशू नहीं। हाँ कुछ समय के लिए आप ज़रूर मुद्दों को भटका सकते हो, लेकिन इसको लेकर आप बहुत आगे आगे तक नहीं जा सकते, क्योंकि इसके लिए आपको सबूत चाहिए। अगर कांग्रेस पार्टी के पास सबूत है अपने बचाव के लिए तो वो ज़रूर पेश करेंगे, अगर बीजेपी के पास सबूत है कि नहीं उन्होंने किया है तो वो ज़रूर पेश करेंगे पेश करेंगे। लेकिन आप ज़रा टाइमिंग पर गौर करिए, ये टाइमिंग ऐसा है जिस समय दो तीन राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, यूपी में उपचुनाव होने वाले हैं, तो ऐसे वक्त में लगातार जिस तरह कांग्रेस पर शिकंजा कस रहा है तो रणनीति बनाने की बात तो छोड़िए।
बड़े बड़े नेता फंस रहे हैं, बड़े बड़े नेता फंस रहे हैं।
जी बिल्कुल जाहिर बात है, कांग्रेस पार्टी में मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि जिस तरह से कांग्रेस पार्टी के ऊपर शिकंजा कस रहा है तो रणनीति बनाना तो छोड़िए, वो अपने आप को बचा नहीं पा रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा बड़ी वजह है कि लगातार कांग्रेस पार्टी का माइंड डिस्टर्ब हो रहा है, पूरी जो उनका जो बड़े बड़े नेता हैं उनका माइंड डिस्टर्ब हो रहा है, और जाहिर बात है कांग्रेस कहीं ना कहीं अपने आप को बहुत ही मुश्किलों में घिरा हुआ पा रही है।
आपको ये नहीं लगता कि बीजेपी की सरकार है तो कांग्रेस के नेता फंस रहे हैं, कल को कांग्रेस की सरकार आती है बीजेपी के नेता को फंसा देगी?
जी बिल्कुल, ये तो हमेशा से रहा ही है और ये हमने देखा है हमेशा। लेकिन हाँ देखिए, मैं वही बात कह रहा हूँ कि फंसाना एक बात है।
लेकिन पीएम मोदी तो खुद को पाक साफ पीएम कहते हैं, तो वो तो बीजेपी नेताओं को भी नहीं बख्शेंगे जितना कि उनकी कार्यशैली है।
जी जी बिल्कुल। और देखिए लगातार अगर हम बात करें तो ऐसा नहीं है कि बीजेपी का दामन बिल्कुल पाक साफ है। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो व्यापम घोटाले का जिक्र आप कैसे भूल जाते हो, वो भी तो बहुत बड़ा अपने आप में घोटाला ही है। लेकिन हाँ चलिए हम बात यहाँ पर कर रहे हैं कि क्या जो फैसल पे जो ईडी की इस समय जो सख्ती सख्ती हो रही है, क्या वो जायज़ है या कि वो नाजायज़ है? देखिए वो तो सबूत के आधार पर पता लगेगा। लेकिन हाँ क्योंकि पॉलिटिकली मामला जुड़ा हुआ है तो कहीं ना कहीं वो सोनिया गांधी तक ये तार जाते हैं, तो जाहिर बात है कि मीडिया में भी इसको कहीं ना कहीं हाइप हाइप मिल रहा है, क्योंकि ahmed patel बहुत करीबी माने जाते हैं सोनिया गांधी के, तो इसीलिए मीडिया में ज़्यादा हो हल्ला भी है। और चूंकि वक्त ऐसा है, हम पहले ही बात कर रहे हैं कि इससे पहले भी एक से दो बार वो ईडी के सामने पेश हो चुके हैं, लेकिन उस समय इतना हो हल्ला नहीं मचा। अब चूंकि मामला ऐसा है और माहौल ऐसा है, इसको लेकर लगातार कांग्रेस घिरती हुई नजर आ रही है।
वाकई कांग्रेस घिरती हुई नजर आ रही है, लेकिन कुल मिलाकर ahmed patel के बेटे फंसते हुए नजर आ रहे हैं और ऐसे में पूरी आशंकाएं हैं कि उनके खिलाफ सबूत जुटा लिए हैं ईडी ने, और सबूत जुटा लिए हैं तो वो दिन भी दूर नहीं कि ahmed patel के बेटे faisal patel सलाखों के पीछे भी नजर आ सकते हैं। और निस्संदेह पी चिदम्बरम तो पहले जेल की सलाखों के पीछे हैं। अब ऐसे में अगर ahmed patel के बेटे के खिलाफ इस पुख्ता सबूत मिल गया ईडी को, तो फिर जाहिर सी बात है फिर से कांग्रेस के बड़े नेता पर शिकंजा कसने में कामयाब हो जाएगी ईडी। नमस्कार।